Hello friends, welcome to Brain IQ. आज हम एक ऐसे इंसान के बारे में बात करने वाले हैं जिन्होंने कि ये साबित कर दिया that age is not a barrier to achieve anything. इन्होंने सबसे पहले लिथियम आयन बैटरी का इन्वेंशन करा है, जो कि आजकल हम हर जगह यूज़ करते हैं। हमारे स्मार्टफोन्स, लैपटॉप्स, टैबलेट्स, वॉचेस, हर जगह यूज़ होती है ये। उन्होंने 94 की एज पे, जहाँ काफ़ी लोग गिव अप कर लेते लाइफ में, सब सोचते कि हम कुछ कर नहीं पाएंगे लाइफ में, उस एज पे उन्होंने एक नया model of lithium ion battery लाया। 97 के एज पे इन्होंने Nobel Prize in chemistry जीता एंड अभी भी at age 100 still working at the University of Texas to hoping to find another breakthrough in the battery technology. आज हम बात करने वाले हैं John Bannister Goodenough के बारे में। So let's begin. तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सबसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा। In which country Modi ji drove a car in India using 5G technology? अभी रिसेंटली मोदी जी ने इंडिया में बैठे बैठे 5G technology के थ्रू एक कंट्री में कार रिमोट कंट्रोल के थ्रू ड्राइव करी है। तो आपको इस कंट्री का नाम बताना है। तो I will tell the answer in the end of the video. तो Early Childhood से शुरू करते हैं। John B Goodenough was born on July 25th of 1922. He was born in Germany to American parents. इनके जो चाइल्डहुड था that was full of struggle as he suffered from dyslexia. ये कॉलेज नहीं जा पाए due to Second World War. After the war was over ये आर्मी के द्वारा सेलेक्ट हो गए थे to study physics at the University of Chicago. 1952 में एट एज 30 इन्होंने पीएचडी कंप्लीट कर ली in physics at age at University of Chicago. इसके बाद ये एमआईटी लिंकम लैब गए, जहाँ पे इन्होंने हेल्प करा in creating one of the first forms of computer memory, that is random access magnetic memory. अब जब तक 1970s आते आते ये पता लग गया था कि फॉसिल फ्यूल्स ख़त्म होने वाले हैं और इसका अल्टरनेटिव ढूंढने पड़ेंगे, और इसी चक्कर में गुडइनफ का फोकस शिफ्ट हुआ टुवर्ड्स Battery technologies. फिर 1976 में जाके एक British chemist Michael Stanley Whittingham ने सबसे पहले लिथियम बेस्ड बैटरी का इन्वेंशन करा, और इस बैटरी की खासियत थी कि इस बैटरी का लो वेट था, it had high energy density and its capability to work at room temperature. अभी भी इसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी लेकिन, और वो सॉल्व करी John B Goodenough ने। इसमें इन्होंने सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट्स लाए और इसके लिए इनको 2001 में जाके जापान प्राइज भी मिला अलॉन्ग विद 50 मिलियन येन। तो ऑल्दो उन्होंने काफ़ी रिसर्च करी और इस लिथियम आयन बैटरी की डबल भी कर दी कैपेसिटी, अपने सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट्स लाए, इनको अभी भी लगा कि इसमें और भी बहुत ज़्यादा स्कोप है for improvement. And at the age of 94, जहाँ काफ़ी लोग गिव अप कर लेते हैं लाइफ में, कुछ करते ही नहीं है, इस टाइम पे इन्होंने दिसंबर 2016 में जाके इनकी और इनकी टीम ने पब्लिश करा एक पेपर जिसमें इन्होंने प्रेजेंट करा एक नई लिथियम आयन बैटरी, जिसकी वजह से इनकी ओल्ड इन्वेंशन हो गई रिडंडेंट।
उसके अलावा इनको 2019 में at the age of 97 इनको along with Michelle Stanley Whittingham and Akira Yoshino इनको Nobel Prize in chemistry award हुआ for the lithium ion battery और इनको नाइन हंड्रेड थाउजेंड डॉलर्स का कैश प्राइज भी साथ में मिला। आज के समय he is hundred plus and he is still working at University of Texas hoping to find another breakthrough in the battery technology. So coming back to our question, in which country Modi ji drove a car in India using 5G technology? तो इसका करेक्ट आंसर है स्वीडन। तो रिसेंटली क्वालकॉम के थ्रू क्वालकॉम ने होस्ट करा है और इसके थ्रू इंडिया में बैठे बैठे मोदी जी ने स्वीडन में एक रिमोट कंट्रोल कार चलाई है थ्रू 5G technology. और इसमें ये भी दिखाया गया था, इसमें एक वीडियो भी शो हुई थी ऑनलाइन जिसमें दिखाया गया था कि इसमें ऑलमोस्ट नो लेटेंसी है। और इसके अलावा 5G की बात कर रही है तो मैं आपको ये भी बता देता हूँ that Delhi airport has recently become the first airport in India to become a 5G enabled airport. तो इसी के साथ ही वीडियो ख़त्म करते हैं। Thank you, bye bye.